सारे प्रोडक्ट बहुत ज़्यादा वायरल है और इन प्रोडक्ट से कौन सा सनस्क्रीन कौन सी स्किन के लिए बहुत अच्छा है, ये सारे इन्फॉर्मेशन मैं आज इस वीडियो में डिस्कस करने जा रही हूँ, ठीक है? तो पहले बात करती है डर्माको का ये tinted सनस्क्रीन जो है, इसके अंदर है वन परसेंट हाइलोनिक एसिड और इसके अंदर एस पी एफ सिक्सटी है, पी ए है फोर प्लस एंड इसका जो क्वांटिटी है ना फिफ्टी ग्राम क्वांटिटी, जिसके लिए प्राइस है सिक्स नाइन्टी नाइन रुपीज। ये specially oily to sensitive skin के लिए बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा टिंट देता है, स्पेशली इंडियन स्किन टोन के लिए तो बहुत अच्छा tinted सनस्क्रीन है। ड्राई स्किन के लिए एक हाइड्रेटिंग मॉइस्चराइजर और एक हाइड्रेटिंग टोनर तो जरूरत पड़ेगी ये tinted सनस्क्रीन यूज करने के लिए। और ये है एक्वालॉजिका की रेडियंस ड्यूई सनस्क्रीन। अगर आपका ऑयली स्किन है ना तो ज़रूर इसको इस्तेमाल कीजिए, बहुत अच्छा सनस्क्रीन है, क्योंकि इसके अंदर ये नायासिनामाइड है ना, तो ये बहुत ज़्यादा ऑयल प्रोडक्शन को कंट्रोल करता है, ज़रा सा भी ऑयलीनेस और ग्रीजीनेस नहीं छोड़ता है। तो specially oily to sensitive skin के लिए ये सनस्क्रीन बहुत अच्छा है। और वो एक्वालॉजिका वाला ना एस पी एफ फिफ्टी है, पी ए ट्रिपल प्लस है, U V A and U V B filter है। फिफ्टी ग्राम प्रोडक्ट के लिए आपको देना पड़ेगा थ्री नाइन्टी नाइन रुपीज अप्रोक्सीमेटली। चलिए बात करते हैं डर्माको का one percent hyaluronic acid sunscreen aqua gel. ये बहुत अच्छा है ड्राई स्किन के लिए और नॉर्मल स्किन के लिए, ठीक है। ऑयली स्किन के लिए ना थोड़ा सा ग्रीजी ग्रीजी लग सकता है, थोड़ा सा ऑयलीनेस आ सकता है, तो ये प्रेफर करूंगी मैं ड्राई स्किन के लिए। अगर आपका ऑयली स्किन है गो फॉर एक्वालॉजिका वन, क्योंकि इसके अंदर है हाइलुरोनिक एसिड, विटामिन ई, जो आपकी स्किन के लिए ना बहुत अच्छा है for hydration and for moisturisation. और ऑयली स्किन वालों को तो उतना ज़्यादा मॉइस्चराइजेशन और हाइड्रेशन नहीं चाहिए ना, तो इसलिए ये ड्राई स्किन के लिए और नॉर्मल स्किन के लिए बहुत अच्छा है। पर आप विंटर में ज़रूर यूज कर सकते हैं। एक्वालॉजिका एंड Dot & Key का ये Watermelon sunscreen मुझे बहुत अच्छा लगता है, बट Dot & Key का ये Watermelon sunscreen के अंदर ज़्यादा हाइड्रेशन है, क्योंकि इसके अंदर है हाइलुरोनिक एसिड और ये aqualogica sunscreen के अंदर है नायासिनामाइड, जो कि for extra oily skin. But ये जो Dot & Key का Watermelon sunscreen है ना, ये बहुत अच्छा है सेंसिटिव स्किन के लिए, क्योंकि ये एक कूलिंग सेंसेशन प्रोवाइड करता है, बट हाइड्रेशन भी बहुत ज़्यादा देता है। डॉक्टर शेठ की जो vitamin C and ceramide sunscreen है ना, ये भी ड्राई स्किन के लिए बहुत अच्छा है। बट डॉक्टर शेठ का जो ये ceramide and vitamin C sunscreen है ना, ये बहुत ज़्यादा प्रोटेक्शन तो नहीं प्रोवाइड करता, बहुत ज़्यादा टाइम के लिए तो प्रोवाइड नहीं करता, बट अच्छा सनस्क्रीन है ड्राई स्किन के लिए एंड नॉर्मल स्किन के लिए बहुत अच्छा रहेगा ये जो डॉक्टर शेठ की जो सनस्क्रीन है, ठीक है। अगर विंटर में आप चाहते हैं स्पेशली ऑयली स्किन वालों, तो आप ये Dot & Key का सनस्क्रीन यूज कर सकते हैं एंड डॉक्टर शेठ की सनस्क्रीन भी यूज कर सकते हैं। बट अगर आपका बहुत ज़्यादा सेंसिटिव स्किन है तो इसके अंदर जो विटामिन सी है ना डॉक्टर शेठ की सनस्क्रीन के अंदर, तो वो तो मैं प्रेफर नहीं करूंगी, क्योंकि acne prone skin के लिए विटामिन सी कभी कभी सूट नहीं करता। According to me Aqualogica is best for extra oily skin and sensitive skin and Dermaco 1% Hyaluronic acid sunscreen aqua gel जो है ना, वो ड्राई स्किन के लिए बहुत ज़्यादा अमेजिंग रहेगा और टिंटेड तो है ही सबके लिए, बट अगर आपकी बहुत ज़्यादा ड्राई स्किन है तो डर्माको की ये सनस्क्रीन मतलब ये tinted सनस्क्रीन यूज करने से पहले आपको जरूर कोई हाइड्रेटिंग टोनर और हाइड्रेटिंग मॉइस्चराइजर यूज करना पड़ेगा, ठीक है? अदरवाइज स्किन बहुत ज्यादा ड्राई फील होगा। मेरी स्किन तो बहुत ज्यादा ऑयली है एंड एक्ने प्रोन है, तो इसलिए मुझे Aqualogica का ये रेडियंस ड्यूवी Watermelon sunscreen बहुत अच्छा लगता है। आपको कौन सा सनस्क्रीन यूज करना बहुत पसंद है कमेंट सेक्शन में बताओ जरा। वीडियो अच्छी लगी ना तो एक लाइक जरूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, ठीक है? और आपकी फेवरेट सनस्क्रीन कौन है कमेंट सेक्शन में बताओ जरा। ओके बाय, सब्सक्राइब कर लेना।